नमस्कार दोस्तो डेली टेक्ट्यूट्स चानल में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में हम आपको हेल्थ मिनिस्टर्स कैंसर पेशेंट फंड के बारे में जानकारी देंगे दोस्तो ये मिनिस्टर्स ओफ हेल्थ और फैमिली वेलफेर के द्वारा सेट किया गया एक कैंसर पेशेंट्स फंड है जिसके आधीन बिलो पावर्टी लाइन यानि की गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों को एक फाइनेंशिल असिस्टेंस मिलती है अगर उनको कैं उठा सकता है तो दोस्तो पहले हम आपको बताना चाहेंगे ये सेंट्रली स्पॉंसर्ट स्कीम है यानि की ये यूनियन मिनिस्टरी की स्कीम है तो दोस्तो जैसे हमने आपको पहले बताया था ये स्कीम जो है यानि की हेल्थ मिनिस्टर्स कैंसर पेशेंट फंड ये सेट अ किया है जो उन्होंने एक fixed deposit में डाल दिया है जो भी उस fixed deposit से interest आता है उसी को लेके गरीब वरक के जो या गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले cancer pediatric patients की मदद में वो काम आता है तो आप हम आपको इस वीडियो में बताएंगे इसका eligibility क्या है और कौन-कौन इस scheme का फाइदा उठ सकता है तो दोस्तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे इसके beneficiary याने की कौन इस scheme को अपने अंदर ले सकता है तो दोस्तो जो भी patients है जो BPL याने की below poverty line याने की गरीबी रेखा से नीचे है वे इस scheme का फाइदा उठा सकते हैं और अगर वो cancer से पीडित है तो इसमें आपको क 27 regional cancer centers याने की जो भी आपका राज्य है हर एक राज्य में एक regional cancer center बना होता है तो इस scheme का फाइदा लेने के लिए आपको उस regional cancer center में enroll करना होगा और वहाँ पे आपका treatment किया चाहेगा उस राशी से जो आपको इस scheme के अधीन मिलेगी तो दोस्तो आएब चानते हैं इस financial assistance याने की इस आर्थिक मदद का फाइदा लेने के लिए आपको क्या-क्या documents की जरुवत पड़ेगी सबसे पहले आपको एक application form भरना होगा जिसकी उपर उस doctor के signature होने चाहिए उस doctor के हस्ताक्षर होने चाहिए जो आपको already cancer के लिए treat कर रहा है उसके बाद उसी form को आपको medical superintendent से signature करवाने होगे जो कि किसी hospital हो सकता है hospital एक सरकारी ही होना चाहिए या फिर regional cancer center का वो जो medical superintendent है हो सकता है इसके बाद आपको अपने income certificate याने की आपकी आये कितनी है सालाना आये का जो आपका एक certificate होता है वो देना होगा ताकि उनको पता लग जाए आप गरीबी रेखा से नीचे है इसके बाद आपको क्या लगेगा एक अपके जो राशनकार होता है उसकी copy तो दोसको इसके अंडर क्या है जो भी regional cancer centers है और जो fund है उनके पास 50 लाक रुपे का उनको fund दिया जाता है regional cancer centers को और अगर आपकी जो treatment है जो cancer का इलाज है उसकी अगर जो cost है वो 2 लाक है तो आपको वहीं पे आपकी cost cover हो जाएगी आपकी state में ही जिस राजे में आप रह रहे हैं regional cancer center में मगर अगर आपकी जो इलाज है वो 2 लाक से उपर है तो आपका जो case है वो दुबारा से ministry of health and family welfare को refer किया जाएगा ये reference इसलिए दिये जाएगी क्योंकि अगर 2 लाक से ज्यादा amount है तो आपका treatment सीधे ही regional cancer center में नहीं हो सकता इसके लिए आपको जो ministry of health and family जाने की सेहत और परिवार कल्यान विभाग से एक आपको reference दिया जाएगा और वहां से जब आपका approval होगा तब आपका जो case है regional cancer center पे treat किया जाएगा मगर याद रखें अगर तो आपके cancer के इलाज की cost दो लाग से कम है तो कोई दिक्कत नहीं है जो भी हमने points बताए हैं आपको जैसे आपका income certificate, राशन कार्ट की copy बगएरा और आपका जो application form है sign किया हुआ एक तो आपके doctor से और second किसी भी medical superintendent से ये सब आपको लगाने है और अगर दो लाग से कम cost है तो आपका regional cancer center में इलाज हो जाएगा मगर अगर जो cost है वो दो लाग से ज्यादा है तो आपका case उपर भेजा जाएगा सेहत और परिवार कल्यान विभाग को उसके बाद जो भी उनका decision आएगा ये reference आएगा उसके बाद ही आपका इलाज शुरू किया जाएगा इस scheme के अंडर तो दोस्तो हमारे description box में जो link दिया गया है आप उस पे click करके और details में जा सकते हैं वहाँ पे एक आपको PDF में format मिल ज कीजिए तो हम आशा करते हैं कि आपको ये जानकारी पसंद आया हो और अगर आपके आज सपास कोई भी cancer से पीडित है और वे गरीबी रेखा से नीचे है तो क्रिपया आप उन तक ये जानकारी जरूर बचाएए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग government के जितनी भी scheme से उसका फाइदा उठा सकें आशा करते हैं कि आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया हो क्रिपया लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद